हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल टारगेट Govt Post में। दोस्तों यूपी B.Ed की पूरी कंप्लीट तैयारी के लिए आप सभी लोग जुड़ सकते हैं। नीचे दी गई रेड कलर के सब्सक्राइब बटन दबा करके और बगल में दी गई बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि आने वाले सारे वीडियोस और लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सकें। दोस्तों ये मैथ्स की क्लास है, मैं आशीष प्रजापति आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल टारगेट Govt Post में एक बार फिर से। दोस्तों यहाँ पर देखिए बात करने वाले हैं, चैप्टर आपका मैथ्स का है प्रायिकता। प्रायिकता का फर्स्ट पार्ट मैं आपको दे चुका हूं, अगर आपने नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक पे दिए गए लिंक पे जाकर के जरूर उस वीडियो को देख लें, क्योंकि ये सेकंड पार्ट है आपका। और थोड़े से आपको यहाँ पर क्वेश्चन जो मिलेंगे उसके आधार पर आपको यहाँ पर अच्छे क्वेश्चन मिलने वाले हैं, क्योंकि वो बेसिक लेवल के क्वेश्चन थे और यहाँ पर आपको जो क्वेश्चन मिलेंगे सेकंड पार्ट में ये आपको आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं इस लाइव सेशन को। चलिए क्वेश्चन यहाँ पर आप देख रहे होंगे, पहला क्वेश्चन है और इसमें ये कह रहा है, बताइएगा ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन में कहता है कि दो सिक्कों को एक साथ उछाला जाता है। दोस्तों हमने ये कॉन्सेप्ट आपका बता दिया था, अगर दो सिक्के हैं, देखिए एक सिक्के को अगर आप उछालेंगे तो इसमें दो कंडीशन बनती हैं, या तो हेड आएगा और या फिर आपका टेल आएगा, ठीक है। अगर यहीं पर अगर आप दो सिक्कों को उछालते हैं, दो सिक्कों को उछालते हैं तो यहाँ पर कंडीशन आपकी दो बन रही थी जब एक बार उछाल रहे थे। अगर दो सिक्कों को उछालेंगे तो यहाँ पर दो गुणे दो आपको कर देना होगा, यानी यहाँ पर जो कंडीशन बनेगी आपकी चार बनेगी, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना। अगर यहीं पर तीन सिक्के बताता कि तीन सिक्के उछालता है तो आपको क्या करना होगा, दो गुणे दो गुणे दो, यानी टू की पावर थ्री करनी होगी, is equal to आपका एट होता है। ये कॉन्सेप्ट आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए स्थितियाँ कितनी बनती हैं ये आपको ध्यान देना है। देखिए दो सिक्के हैं, दो सिक्कों को अगर उछाला जाता है तो कह रहा है कि दो शीर्ष यानी हेड के ऊपर आने की प्रायिकता, यानी अगर दो शीर्ष हेड के ऊपर आने की प्रायिकता उसने बोली हुई है, दो सिक्के आपने उछाले और दोनों सिक्कों में जो हेड है वो ऊपर आने की प्रायिकता इसने कही है, तो इस कंडीशन में आपको सॉल्व कैसे करना होगा, सॉल्व ऐसे करना होगा। देखिए अगर आप दोनों सिक्कों को उछालते हैं तो कंडीशन एक ही ऐसी बनती है कि हेड और हेड आ सकता है, ठीक है। नहीं तो आपका हेड होगा और टेल होगा, या फिर टेल और हेड होगा, या दोनों ही टेल होंगे। तो एक बार ही ऐसी कंडीशन बनेगी कि हेड और हेड, यानी पहले सिक्के और दूसरे सिक्के में। दूसरी कंडीशन आपकी टेल और टेल वाली बनती है और दो डिफरेंट आपकी बनती है हेड और टेल की और टेल और हेड की। तो यहाँ पर ये जो हमने कंडीशन आपको दिखाई ये चार स्थितियाँ बनती हैं, ठीक है, जिसमें से दो सीड्स यानी दो हेड आने की प्रायिकता तभी होगी जब केवल हेड और हेड आएगा, ठीक है। यानी आपका जो फॉर्मूला होता है प्रायिकता फाइंड करने का फॉर्मूला आपका होता है P E is equal to, यानी प्रायिकता आपकी जो निकाली जाती है प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्सपेरिमेंट होता है, is equal to आपका फॉर्मूला होता है नंबर ऑफ एक्सपेरिमेंट जो आपसे बोला गया है, और यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ एक्सपेरिमेंट नीचे, यानी यहाँ पर एन एस आपका जो होता है टोटल नंबर ऑफ एक्सपेरिमेंट होता है जो कि आपको फोर दिया गया है, और यहाँ पर जो दोनों सिक्कों को उछालेंगे तो यहाँ पर चार एक्सपेरिमेंट आपके बनते हैं। तो हमने यहाँ पर टोटल जो एक्सपेरिमेंट लिए, जो संभव एक्सपेरिमेंट है वो चार हैं, लेकिन इसका कहना यह था कि आप प्रायिकता उसकी निकालेंगे दो हेड आने की प्रायिकता, दो हेड एक ही बार आ पाएगा, यानी यहाँ पर जो आपका आंसर होगा वो एक बटे चार होगा, यानी प्रोबेबिलिटी आपकी जो निकल के आएगी वो एक बटे चार निकल के आएगी, ये सॉल्यूशन होगा आपका, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका राइट हो जाता है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा, पहला क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा तो आगे क्वेश्चन आपको समझने में दिक्कत नहीं होगी। दो संग दो सिक्के हैं और इन दोनों सिक्कों को एक साथ उछाल दिया जाता है, यानी यहाँ पर जो नीचे आपका टोटल नंबर ऑफ एक्सपेरिमेंट होंगे वो चार होंगे, ठीक है। मतलब यहाँ पर क्या है कि एक्सपेरिमेंट हम अधिक से अधिक कर कितने, जो अधिक से अधिक एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, साथ ही साथ यहाँ पर हमसे ये भी कहा जाता है कि प्रायिकता, यानी प्रायिकता उसकी पूछी जाती है जो एक्सपेरिमेंट हम करते हैं और उसमें जो हम पसंद करते हैं, ठीक है। यानी हमने क्या टारगेट किया कि दो सिक्कों को एक साथ उछालने पर एक हेड एवं एक टेल आने की प्रायिकता, यानी एक हेड और एक टेल आने की प्रायिकता इसने बोली है, तो ये दो बार ही कंडीशन अप्लाई हो सकती है। यानी एक बार पहले सिक्के में अगर हेड और दूसरे सिक्के में टेल आता है, या फिर पहले सिक्के में टेल और दूसरे सिक्के सिक्के में हेड आता है, तो ये आपकी दो बार स्थिति बनेगी और चार स्थितियां बनती हैं। तो इस प्रकार से आपका जो यहाँ पर प्रायिकता निकल के आता है वो दो बट्टे चार, यानी यहाँ पर आंसर आएगा एक बट्टे दो। तो आपका आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलेंगे। तीन सिक्कों को एक साथ उछाला जाता है, कॉन्सेप्ट मैंने पहले बता दिया था। ये तीन सिक्कों को अगर एक साथ उछालेंगे तो यहाँ पर आपकी जो प्रायिकता निकलेगी वो इस प्रकार से आएगी। टोटल टोटल जो संभव स्थितियाँ बनेंगी वो कितनी बनेंगी, आठ बनेंगी, ठीक है। उछालने पर बोल रहा है तीनों पर टेल आने की प्रायिकता, तो तीनों पर टेल आएगा यानी एक बार ही तो आएगा। तीनों पर टेल बोल रहा है तो तीनों पर टेल एक बार ही स्थिति ऐसी बनेगी जिसमें तीनों पर टेल हो, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका आंसर निकल के आता है ऑप्शन नंबर सी। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों। वीडियो अगर अच्छी लगा करे तो दोस्तों लाइक और शेयर जरूर किया करें। आपसे उम्मीद है कि आप लोगों अगर वीडियो पसंद करते हैं तो लाइक और शेयर जरूर करते होंगे, क्योंकि देखिए आपके सपोर्ट से ही हम आपको रेगुलर वीडियो और आपके लिए ये क्वेश्चंस कलेक्ट करते हैं और आपको वीडियो समय से दे पाते हैं, ठीक है। तो आपका मोटिवेशनल हमारे लिए बहुत ज़रूरी होगा, ठीक है। देखिए फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पे दो पासों को एक साथ उछालने पर दोनों पासे, जो दोनों पासे हैं, दोनों पासों पर समान अंक आने की प्रायिकता। आप समझिएगा, अगर एक पासा आप उछालते हैं तो वहाँ पर छः स्थितियाँ बनती हैं, ठीक है। दो पासे उछालेंगे तो छः गुणे छः आपको करना होगा, यानी छत्तीस स्थितियां बनेंगी।
ठीक है, ये कॉन्सेप्ट आपको पासे वाले में ध्यान रखना है। तीन पासे उछालेंगे तो दो सौ सोलह बनेंगी। ठीक है, छः गुणे छः गुणे छः करना होगा। क्लियर है? तो चलो भाई सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर दो पासों को एक साथ उछालता है और दोनों पासों में, दोनों पासों पर समान अंक आने की प्रायिकता। तो समान अंक आने की प्रायिकता कितने बार बनेगी? देखो एक एक भी आ सकता है, दो दो भी आ सकता है, तीन तीन भी आ सकता है, चार चार भी आ सकता है, पाँच पाँच भी आ सकता है, छः छः भी आ सकता है। ठीक है, इस प्रकार से छः स्थितियाँ ऐसी बनेंगी जो कि समान अंक वाली बन सकती हैं। ठीक है, और यहाँ पर थर्टी सिक्स आपकी टोटल संभव स्थितियाँ होंगी और यहाँ पर जो आपके एक्सपेरिमेंट हैं वो कितने हैं? छः। ठीक है, तो भैया यहाँ पर जब आप प्रायिकता निकालते हैं तो यहाँ पर आपका आंसर आ जाता है एक बटे छः, आपका सही answer option number D correct हो जाता है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, ऊपर आपको वो लेने होते हैं जो एक्सपेरिमेंट होते हैं। जैसे उसने बोला कि दो पासों को एक साथ उछालने पर, तो यहाँ पर संभव स्थितियाँ बनती हैं थर्टी सिक्स, लेकिन यहाँ पर इसका कहना यह है कि ऊपर कितने समान अंक आने वाले जो हैं उनकी प्रायिकता हमें निकालनी है, तो हमें ऊपर उनको ही लेना पड़ेगा, केवल उन स्थितियों को ही काउंट करना पड़ेगा। सोलह नंबर प्रश्न में दो पासों को एक साथ उछालता है, तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट नीचे थर्टी सिक्स ले लेना है। ठीक है, अच्छा डायरेक्ट इसलिए ले रहे हैं क्योंकि हम इससे पहले क्वेश्चन को कर चुके हैं। अच्छा, अब कहता है कि पासों पर, अब हम दोनों को उछाल रहे हैं एक साथ, उछालने पर पासों पर आने वाले अंकों का जो योग है वो सात होना चाहिए। तो अंकों का योग सात कब हो सकता है? सात हो सकता है या तो एक और छः आ जाए, या फिर आपका दो पाँच आ जाए, या तीन चार आ जाए, या फिर इनका अपोजिट कर लो। अपोजिट कैसा? एक छः हो गया, पाँच दो आ सकता है, चार और तीन आ सकता है। यानी स्थितियाँ कितनी बन गई यहाँ पर? टोटल छः बन गई। तो छः बटे छत्तीस करेंगे तो यहाँ पर एक बटे छः आंसर आएगा, यानी ऑप्शन नंबर आपका हो गया यहाँ पर बी। तो सोलहवें का ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर सेवनटीन है, कह रहा दो पासों को एक साथ उछालने पर ऊपर आए अंकों के योगफल के ऋण यानी प्राइम होने की प्रायिकता। प्राइम कब होगा? प्राइम नंबर आपके होते हैं दो तीन जो खुद से डिविजिबल हो, पाँच हो गया और सात हो गया, और क्या होता भाई? और आपका होता है इसके बाद ग्यारह तेरह, ठीक है, इस प्रकार से नंबर होते हैं। ठीक है, अब समस्या ये आती है कि आपको काउंट कैसे करना। काउंट करने के लिए आपको ये ध्यान रखना होगा कि आपके जो नंबर बनेंगे वो कहाँ से कहाँ तक बनने वाले हैं, वो बनने वाले हैं आपके। भाई जब आप प्लस करोगे तो प्लस करने में कैसे क्या नंबर बनते, कहाँ तक नंबर बना सकते हो आप दो पासों में? छः और छः यानी बारह तक, छः और छः, क्योंकि इसका कहना ये है कि ऊपर सत्रहवें नंबर पे ऊपर आए अंकों के योग से ऋण होने की प्रायिकता, तो कैसी स्थितियाँ बन सकती हैं? देखो भाई, एक और एक आ गया तो दो बन जाएगा, ठीक है, एक और दो आ गया तो तीन बन जाएगा, ठीक है, वहीं दो और तीन आ गया तो पाँच बन जाएगा, तीन और चार आ गया तो सात बन जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आपको स्थितियाँ ध्यान रखनी होंगी और आपको ये भी ध्यान रखना होगा, ऐसी कंडीशन में आपकी पंद्रह ऐसी स्थितियाँ बनती हैं कि जो ऋण आपके बनते हैं, ऋण नंबर यानी प्राइम नंबर जो बनते हैं, तो प्राइम नंबर कितने बनते हैं, पंद्रह कंडीशन ऐसी होती है इसमें ऋण नंबर बन सकते हैं, ठीक है। जैसे आपका सात हो गया, ग्यारह हो गया, तेरह हो, सॉरी तेरह बोल रहे हैं, सात हो गया, ग्यारह हो गया, ठीक है, और आपका इससे पहले जो हमने बताया दो, तीन और आपके पाँच, ठीक है, ये नंबर आपके बन सकते हैं, ठीक है। तो पंद्रह स्थितियाँ ऐसी होंगी, ये आपको ध्यान रखना होगा, नहीं तो आप कर भी सकते हैं, जैसे कि हमने आपको भी कुछ नंबर्स करके दिखाए, स्थितियाँ बना के दिखाए, और टोटल तो आपको थर्टी सिक्स पता ही है, ठीक है। ये दोनों तीन से डिविजिबल हैं, तो तीन से जब आप डिवाइड करोगे तो तीन पच पंद्रह होता है और नीचे बारह हो जाएगी, पाँच बटे बारह, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है अट्ठारह नंबर, अट्ठारह में कह रहा है कि दो पासे इनको एक साथ उछालने पर उन पर आए अंकों का जो योग है कम से कम दस आने की प्रायिकता। आप समझिएगा, कम से कम दस आने की प्रायिकता उसने बोली है, ठीक है। तो कम से कम दस आने की प्रायिकता मतलब क्या कह रहा है कि दस तो आएगा ही आएगा, कम से कम दस आने की प्रायिकता, दस तक हमें लेना ही लेना है, ठीक है। तो चार और छः हो गया, आ, मतलब दस लेना कम से कम बोला ना, कम से कम दस आने की प्रायिकता, उनका जो योग है अंकों का, तो चार छः हो सकता है, पाँच और पाँच हो सकता है, छः और चार हो सकता है, ठीक है, छः और छः हो सकता है। कम से कम दस बोला है, अधिक से अधिक आपका हो सकता है, कम वाले नहीं लेने, दस लेना है, दस के ज़्यादा वाले नंबर लेने हैं, यानी दस, ग्यारह और बारह, ठीक है, दस, ग्यारह और बारह ही बनेगा, इससे अधिक तो बनेगा नहीं आपका, ठीक है। तो ऐसी स्थितियाँ आपकी कितनी बनती हैं, देखो भाई, देख लो स्थितियाँ देख लो यहाँ पे, ठीक है। तो आपका यहाँ पर देखो छः और पाँच नहीं लिया था, ले लिया, ठीक है, छः और पाँच हो गया, पाँच और छः ले लिया, पाँच और छः नहीं लिया, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसी स्थितियाँ कितनी बनी, छः बनी, छः स्थितियाँ ऐसी बनती हैं और टोटल आपका जो संभव स्थितियाँ बनेंगी वो थर्टी सिक्स बनती है टोटल वाली, ठीक है। तो आपका यहाँ पर जो निकल के आएगा प्रायिकता वो आता है एक बटे छः, तो यहाँ पर आपका अट्ठारह का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाता है। उम्मीद है आपको समझ में आ रहे होंगे क्वेश्चन। अगर समझ में आ रहे हैं दोस्तों तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। यहाँ पर कह रहा है ताश की गड्डी से एक पत्ता खींचा जाता है, अब पत्ता एक खींचा गया और इसके इक्का होने की प्रायिकता। अब आपको ये तो पता होगा कि ताश की जो गड्डी होती है इसमें प्लेइंग कार्ड्स होते कितने, फिफ्टी टू होते हैं ना। अब फिफ्टी टू में से कोई एक हो सकता है, तो जो संभव स्थितियां होंगी वो कितनी होंगी, फिफ्टी टू। लेकिन आपका कहना ये कि ए इसके इक्का होने की प्रायिकता, अब इक्के कितने होते हैं, इक्के होते हैं पूरी गड्डी में चार, तो चार में से कोई एक इक्का होगा, तो चार बटे आपको क्या करना होगा, बावन करना होगा, क्योंकि उसने कहा है कि उसके इक्का होने की प्रायिकता। अब इक्का कौन सा है वो उसने नहीं बोला, इक्का होने की प्रायिकता, तो इन चार में से कोई एक हो सकता है, तो इन चारों को ही लेना होगा, तो चार बटे बावन करना होगा, तो एक बटे यहाँ पर हो जाएगा तेरह। ये आपकी प्रायिकता होगी। ऊपर एक मतलब जो पत्ता खींचा गया है उसका इक्का होने की प्रायिकता, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर आएगा एक बटे तेरह, ऑप्शन नंबर सी। उम्मीद आपको समझ में आ गया होगा। अग, अगला क्वेश्चन है, ऐसे ही क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं। ट्वेंटी नंबर है, ट्वेंटी में कह रहा ताश की गड्डी से एक पत्ता यह दृश्य मतलब बिना देखे खींच लिया जाता है, उसके लाल होने की प्रायिकता। अब लाल पत्ते कितने होते हैं? लाल पत्ते होते हैं छब्बीस और काले पत्ते होते हैं छब्बीस। क्लियर है। अब उसने कहा है लाल होने की प्रायिकता, तो छब्बीस पत्ते हमको लेने पड़ेंगे, इन छब्बीस में से कोई भी एक हो सकता है, और नीचे आपको टोटल पत्ते लेने पड़ेंगे बावन। जब आप सॉल्व करोगे तो एक बट्टे दो आपका यहाँ पर आंसर आएगा। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी और क्वेश्चन भी समझ में आए होंगे। तो भाई वीडियो लाइक करें, शेयर करें और डिस्क्रिप्शन लिंक में जाएं, टेलीग्राम ज्वाइन कर लें जहाँ से आपको पीडीएफ मिल पाए। टेलीग्राम लिंक दिया गया होगा। और साथ ही साथ में आपको रेगुलर वीडियो प्रोवाइड किए जाते हैं, चैप्टर वाइज आपके चैप्टर्स कंप्लीट हो रहे हैं। कोई भी चैप्टर मिस हो गया हो तो आप प्लेलिस्ट पे जाकर के सर्च करके ढूंढ सकते हैं और रेगुलर आपको वीडियोस प्रोवाइड किए जा रहे हैं। धन्यवाद। क्लास से लाइव सेशन से जुड़ना चाहते हैं तो ग्यारह बजे आपका लाइव सेशन यूपी B.Ed के लिए करवाया जाता है और दो क्लासें रेगुलर होती हैं। बेहतरीन सेशन में अपना ख्याल रखें। जय हिंद।